वार्ड नमबर 64 में मर्हूम खाली दबदुल्ला की याद में पाक सरकर सोचल वर्फेर सोसाइटी के जानित से ब्लड डुनेशन कैम्प और फ्री हेल्थ शेकप कैम्प और्गनाईज किया गया जहां MLA और MMIC देवशिश कुमार वार्ड नमबर 64 की काउंसलर सिम्मी जहां वार्ड नमबर 62 की काउंसलर सना एहमद युवा नेता शारिक एहमद दाऊद भाई महमद शाहबाज इस्तियाक एहमद राजू फरीद खान के इलावा दिगर सियासी वा समाजी रहनुमा मौझू इस दौरान वार्ड 64 की काउंसलर सिम्मी जहां ने सियासी तबसरे करते हुए बताया कि बीजेपी जो ब्लड कार्ड खेर रही है मैं चाहती हूँ कि बीजेपी के हर नेताओं में मुस्लिम लोगों का खून बसा हो आईए देखते हैं पूरी रिपोर्ट महादबड़ से सब्चर वेशी रोक्तु प्रोजन महादबड़ से रहकटाई महादबड़ से रेक्टाया खेर राज्यों के पोस्चिम मंगों का रोकते दोर कादाँ थे तामे अमादेर मुखमंधि ममता बंदबाद आ है आप समा डायरेक्शन दीचे जोतों हमना काउंसिलेर आची छोटो बड़ो जाई रक्तो दान सिविरों थेखेंने गिये तादर रून पराणी तो कोला तादर सपोर्ट कोला तो आपना इकार ती सुंदर भावे वरा और अर्गनाइस कोरे चे आमि अने रक्तो दान सिविर ए और वाट टॉश्ट में देखा जा रहा है कि शारिक भाई जैसे लोग जो है काफी एक्टिव हो करें के लिए पार्टी क्या कुछ करेगी और ऐसे युवाउं के बारे में सोचे की पार्टी अब वो सब्सक्राइब जोगों का काम होता है तो तारिक भाई शब किया था अभी यह लोग सामने था और इन लोगों का काम के लिए यह सक्सेस्पूल मिटिंग हुआ तो उसलिए हम जितना भी जुबा हमारा तिनोमुल कॉंग्रेस मा है उसको अप्रिसियेट करता है जैसे तरह से यह लोग काम किया है 21st जुलाई के सक्सेस्पूल करने के लिए एच्ट अ एच्ट अप्टू दोज युथ कॉंग्रेस, युथ तिनोमुल कॉंग्रेस को जो इतना सुभे साम एक करके काम करके तो यह रिकोर्ड श्रिष्टि क्या है सोसल वेलफेर सोसाइटी, समस्त मेंबर्स आर शारी कामेर जादेने ता आजके जे बलाट डोनेशन और्गनाजाशन कोड़े छे एतो वेल भावे ओरा और्गनाजाशन ता कोड़े छे, माने तुलो ना कोड़ा जाए ना आमड़ा अनेक बलाट डोनेशन कैम देखे ची किन्तो आजके आतो शिस्टेमेटिक वेते शुन्दोर भावे जेटा कोड़े छे ता जोन शारी एबंगन सोसल वेलफेर टीमेर समस्त मेंबर्स देर आमी आमतोरिक भावे ओदेर के धन्नो बात जानाच्छी एक्खुनी बावुदा तो बोले गालें भारत बर्षे वेस्ट बेंग अले आमादे बलाडेर कोंती नहीं किन्तु मानुषे लाइफ टा तो मेशीन होएगा छे जे बलाडेर जोन्नो ओई होस्पिटाल ले जाओ नार्सिंह में जाओ दोड़ा दोड़ी करो एई जे टाइम एई टाइम डियूरिंग एई पीरियड बलाडेर अभावे अने के मारा जाए एबार मारीर काछे जो जी बलाड पावा जाए इमेडियेट अक्षेंट होए जाए पेसेंट भालो ताके एटा फैमिली बेचे जाए आर बलाड देवाटा आजके जारा एक्त जीनीस जे रॉक तो धार्मों मैने ना जे रंघ लोट ये बिचिपी रोक्तों निये नोंगरामी खैला क खेल जे भारत बरशेर वुके आमी चाहिए ओई बीजेपी नेता दे शोरी डेश हमस्त मुस्लिम दे रख दो प्रोवेश करू कुनों ना कुनों उपए वाँ जासर पे खाले दे बादुल्ला का मेमोरी में आज ये किया गया वो तो बहुती ओल्ड सीनियार एक टीमसी लीडर थे उनका इंटेकाल होने के लिए हम लोग का बहुत अफसोस हैं उनके नाम से आज मेमोरी से सारिक ने जी ये वेलफियर सोसाइटी जो आज ब्लाड डोनेशन कैम किया है इसलिए सारिक नाम बाग और हम अल्ला पाक से भी एही में करेंगे एक मिनती जे अल्ला उनको जनत नसीब करें देखें ये बहुत बड़ी बात है कि आज पाक से वेलफियर सोसाइटी के तरफ से यहां पर ब्लाड डोनेशन कैम हुआ है और उसे भी बड़ी बात है कि बहुत बड़ी हस्ती और बहुत एक अच्छे इनसान खालिद बादुला भाई के याद पर ये प्रोग्राम हुआ है वो बहुत ही नेक इनसान थे बहुत ही मददगार थे लोग जानते हैं बहुत अच्छे से जानते हैं कि किस तरह वो लोगों के बीच रहते थे लोगों के काम आते हैं उनको याद करते हुए यहां के लोग ये साबित करें कि उनका काम को भूला नहीं जाता और जादा से जादा लोग जो यहां पर आज ये औरिमोल कांगरेस से जुड़े हैं और खालद भाई भी हमारी बहुत बड़ी लीडर थे तो यह हमारी पार्टी की ही सीख है शारिक और उनके टीम ने बहुत मेहनत की है, यहां पर दाउद है और सब कोई, जितने लोग हैं सुबा से लगे हैं, यह ऐसे मौसम में भी लोग आ रहे हैं, अपने मर्जी से खोन दे रहे तो यह बहुत बड़ी बहुत हार्ट वरकिंग है, मेहनती है, और वही जो लोग जम सेनियाज होते हैं, उनके दिखाए वे रास्ती पर यूथ चलते हैं, मेहनत करना और खटना यूथ का काम होता है, और रास्ता दिखाना सही दिखाना सीनियाज का काम होता है. खालिद भाई का वाट 64 में और पूरे के पूरे आलिगंज में चाहे वो वाट 60 हो 61 हो 64 हो 65 हो चाहने वाले लोग खाफी सारे थे और खालिद भाई का जैसे फैथ हुआ है इट वाज सप्राइज बेसिक ली तो यह वाले शौक से भी रिकवर करने में भी बहुत सारे लीडर् कर्मियों को भी बोलिए काफी समय भी मतलब ले लिया था और आज जो है नूर भाई के साथ दाओद लोग हो गया पूली भाई है यासीन लोग हो गया जाहिद भाई लोग हो गया एक जो है लड टोनेशन का प्रोग्राम का एक हम लोग ऐसे सोचके रखे रहे हैं और यह ज हर इंद्र मोदी की सरकार है हर किसी को परिशान और हर एक आदमी को तकलीफ पहुचा चुकी है तो नौजान तो नौजान के पास अभी रस्ता भी नहीं है तो हर कोई अभी सोचली बोलिए पॉलिटिकली बोलिए आ रहा है अभी और भी आगे आगे शुक्री तुम करो हम पर दोनीशन किया और यह हम लोग का मकसद यही था कि रोग को कई तकरीव में हमारे वाट के रोगों को कहीं जाना ना पड़े चुक्छा हमेशा फून आता है कि बड़ कार्ट चाहिए और हम लोग के पास बड़क कार्ण हो किसी को भी जर्वत हो हमाला यहां पर जूट फ सिप्ष्टन देखे बनादफ में अकसर मीरे रिखने को दो तिन इन घुन के वहन जरूर आता है कि ब्रट कार्ट हो जाने से बहुत महरबानी होता मैं बरट कार्ण कafa बीता Preferious एफन पर प्रॉब्डम नहीं होगा हमारा नंबर दिया वहा है यहां पर गुद्डू भाई है सेकर्टी है प्रिसीडेंट है और हमारे सुरेज भाई जो हमारे सीनियर रीडर भी है लिनों को फून करें किसी को भी जर्वत हो फून करें और अपना काड यहां से आखे दे जाए और मैं शुक्रियादा करता हूं अब जो सब्सक्रागाल मंत जैसाथ यहां वर रिवा12 को नेकित साथी जोचका करके आगे बढ़ािए जब परकर काया और हम लोगों कारें एक सो रस्ते प्रभरतषाईड कर रहे हैं जो प्लिक के लिए काम किरी हमारा मकसर ही एक है कि रोग आंपने इन्सान आपने जरवतमन है फून करें आपने फून करें अपने प्रिस्किप्शन और यहां से ब्लोग कर दो